क्या हिंदू राष्ट बन पाएगा हिंदू मुस्लिम के नाम पर हमको दंगाना चाहिए हिंदू राष्ट तो बना बनाया है घोशना बाकी है और भारत में बहुत जल्दी हिंदू राष्ट की घोशना भी हो जाएगी तो साथ्यों ये थे बागेश्वर धाम के पंडित धिरेंद्र क्रेश्ण शाष्ट्री जो पटना के अंदर आयोजीत अपनी एक कथा के अंदर ये कह रहे हैं कि भारत हिंदू राष्ट बन गया है बस इसको इसकी घोशना करनी वाकी रह गई है तो सुनलों में पंडित धिर साल बीच साल तीस साल पचास साल हथ से सो साल होगी लेकिन भारत के समीधान से बने लोकतंत्र की मियाद इतनी गहरी है कि तुमारे यसे ना जाने कितने पंडित इस देश को भारत को हिंदू राष्ट बनाने की कल्पना करते हुए आए उन्होंने इतनी भीड़ उटाई औ चले गया हष्ण इस देश के बाबाव का है कि वो जेल के अंदर पड़े हैं तुम जैसे लोग इस देश की भोली भाली जनता को जो सरकार के सतावए लोग हैं जब सरकार समय पे उन्हें severe नहीं करा पाती उन्हें रोचकार मोया नहीं करा पाती वो अपनी जन सुक्सुविधाओं से वंचित हैं उसके बाद वो एकास लेकर तुम्हारे जैसे दरबारों में मठ्था देखते हैं और इस सरकार उन्हें मजबूर करती है जब सरकार के मंत्री जिने जनता वोट देकर MP बनात आज 27 साल के पाखंडी लॉंडे के सामने जो अपना बेजिनिस और धंदा चला रहा उसके सामने नत्मस तक है क्या ये लोग देश को विज्ञान की और लेके जाएंगे क्या ये लोग देश को विशुगुरू बनाएंगे ये देश पंत निर्पेक्ष है धर्म निर्पेक मॉडाब teenage Gir eyebrow हम बताते के ईंदू राश्ट क्या एंदू राश्ट को रिसमें नारंगी संत्रे और भगवा धारी वो लोग जो किसी पंडेताई चला कर उनको अपना गुलाम बना के रखेंगे वो है हिंदू राष्ट और जो हिंदू राष्ट बनाने की बात करते हैं वो लोग भारते समिधान को बदलने की बात करते हैं वो भारत के समिधान के खिलाब बात करते हैं ये देश लोकतंत्रिक देश है और इस द लामी की बेड़ी न चाहिए जिसमें पढ़ने का धीकार नहीं वो मनु का विधान न चाहिए भारत की एकता खंडता को हम खराब नहीं होने देंगे इस देश को पाखंडी बाबा ओका गुलाम नहीं होने देंगे हिंदू मुस्लिम के नाम पर हमको दंगाना चाहिए मुद्दत से मिली ये आजादी अब गुलामी की बेड़ी न चाहिए हम अपनी गर्दन कटवा सकते हैं लेकिन इस देश को कभी भी किसी एक जाती और किसी एक धर्म का देश नहीं बनने देंगे इस भारत की खुबसूर्ती है क्या हिंदू मुस्लिम सिख इसाई बौद जैन पार्सी सभी लोग एक भाईचारे के साथ रहें सभी लोग एकता क की साथ रहें कि धिरेंद्र शास्त्री की कता चल रही है यह तो ऐसा लग रहा है कि भाजपां के एजंड़े पर पटिना के अंदर कथा जो रहें वह चलाए गया क्योंकि वहाँ पर जैंकि नहीं पड़ी है इसलिए पंडित धिरेंद्र शास्त्री को एक काड़ बना कर लोगों के सामने पेश कर रहे के आप हिंदू राष्ट की बात कीजिए और भाजपा के मंत्री जब वाजपा का ही कतन चल रहा है और ऐसे पाखंडी बाबा जिनको भाजपा का शह सरकार का शह है और उ जाया किर क्या ये देश इस तरह फलफूल पाएगा ये गंदी राजनीती ये सियासत यर क्यों आप लोग इस देश के भाईचारे को खराब करना चाहते हो या तंकवाद अब जादा दिन तक चलने नहीं दिया जाएगा भारत की जनता समझ रही है ऐसे पोंगा पंडितों की ऐसे पाखंडियों की तो वो भकिया उधेड होगी जब इस देश की जनता जागेगी तो ये पंडित धिरेंद किशन शास्त्री वी जेल की सलाखों के पीछे होगा जिसने जिसके भाई ने दलितों का अपमान किया जिसके भाई ने बरी बरात में तमंचे लह रहा है और जासाविदान